मुंबई शहर के साथ महाराष्ट्रों में जो कोरोना के मामले हैं दिन बढ़ते जा रहे हैं कल एक ही दिन में 24 घंटों में नौ लोगों की मृत्यू ही कोरोना से कारण इस बीच सबसे बड़ा सवाल ही उठता है कि क्या मुंबई और महाराष्ट्रों में फिर से मामले बढ़ तो सर इसमें जैसे की 24 घंटों में नौ मृत्यू दर्ज की गई है उसके अगर हम परसों की बात करें तो केवल एक ही मृत्यू दी तो इतने तेजे से मृत्यू दर बढ़ रहा है साथी केसिस भी बढ़ रहे हैं तो क्या खत्रे वाली बात है ऐसे जो कोवीड केसे अगर जो भी हुई होगी लंबे समय से एडमिट होंगे उसकी वज़से हो सकता कोवीड एक इंसिडेंटल फाइंडिंग हो सकती है पर मुझे नहीं लगता कि विकॉज ओप कोवीड ओनली इस तक कोई डेथ हो रही है इस तक कोई सीविर टी बहु अभी तक जितने कोवीड वाले केसे वह को मॉर्बिड कंदिशन वाले केसे और एक कोइंसिडेंटल फाइंडिंग हो अन्य बीमारियों से पीडित जो मरीज थे वो सरक कुछ वक्त पहले भी कोरोना संक्रमित होते थे लेकिन अभी हाली में वापस संक्रमन का जो तेजी से बढ़ना है वह काफी हो च हर वेरियंट के होते हैं और उसी टाइप के चलता है यह नंबर ओप केसे जो बड़े यह एक तरह का सर्ज है यह एक तरह का स्पाइक है जो एकस्पेक्टेड था पहले भी कि बढ़ सकते है और मुझे लगता है जो मेरा परस्तिल अनुमाने अगले दो तीन हफ्ता तक अगर आप उन सब केसे सो काउंट करेंगे तो वह इंडिविजली भी को विट से ज्यादा के से साथ सबसे हैं क्या कोई बैठक हुई है क्या कोई निर्नेल यह कैं जिस सरी किसे बी एम सी की जो अस्पताल है वहां पर मास्क कंपल्शन हो गया है तो क्या अब राजस्तर पर कुछ तैयारियां किसा रही हैं है डेफिनिटल राजस्तर पर वह घर सकता है के अगर कोई सड़ometric कहूं नहीं होनी चाहिए हमआरे पास बैड़ की कमी नहीं होनीं चाहिए और पीकिन चींद्सम्हारे वह सारी तयारियां कर रहा है उमीद नहीं लगती है, यस मास्किंग एक सबसे बड़ा वैपन है, इस टाइब की बिमारी से लड़ने का, इसलिए परसुरी जो हमारी बीमसी के साथ मिटिंग थी, उसमें एडिजिन लिया गया गया है, जितने भी गवर्मेंट हॉस्पिटल अगरा है, प्लस ऑफिसे वगर है, महां पे मास्क लगाना चाहिए, कुछ में मास्क को कमप्रसरी भी कर दिया गया है, लेकिन यह सब पब्लिक को ही ध्यान में रखना पड़ेगा, कि जिसको भी सर्दी जुका मुकार होता है, उनको मास्क लगाना चाहिए. आखरी सबल पुछ जाओं कि आने वाले समय में क्या हो सकता है, मास्क आम लोगों के लिए, बाहर पब्लिक के लिए जो है, अनिवारे हो सकता है? अनिवारे करने से ज़्यादा जरूरी है कि पब्लिक खुद को स्वतर डिसिजन लेना चाहिए, विकाज तीन साल हो गया, कुवीड से लड़ते लड़ते हैं, सब को सब पत काम, बुखार, खासी है, तो उनको मास्क पहनना चाहिए, वैदर इसे है, S3N2, H1N1, COVID, और लेंगू, मलीरिया, कोई भी तरह का डिसिजन है, लेकिन अगर आपको खासी आ रही है, जो काम हो रहा है, आप मास्क पहने है, अगर आप भीड़बार वाले इलके में जा रहे ह तो भी आप मास्क पहने है, क्योंकि दूसरा परसन इंफेक्टेड है, आपके पास में आपको पता नहीं है, सो मास्किंग बहुत बड़ा वैपन है इसे लड़ने के लिए, और जिन लोगा ने अब तक अगर बुस्टर डोज लेक्शिन करने ही लिया, तो उनको जल्दी स- घर में ही रहें, और दूसरों लोगों के संपर्ख मिनायों, खुद का ख्याल जरूर रखें, क्यामे पसंद अनिल पवार के साथ, मैं लताव शर्मा, ABB News Mobile